जैसे साहब क्या क्या आपने क्या खाया नौकरी के बारे में सुबह?
नहीं नहीं, आपने गजब कहा, मेरा नौकरी पांच परसेंट बढ़ गया है। तो ये बाकी लोग <laughs> तो बोला ये तो गजब गजब वाला दिया एकदम।
हाँ यस, बिल्कुल। तो मेरा नौकरी आज जबरदस्त सेक्शन में दिख रहा है, क्यों दिख रहा है ये बताने के लिए डिटेल्स लेकर तैयार है कुशल। कुशल बताइए।
हाँ बिल्कुल सर, आप देखिए यहाँ पर जो Info Edge है यानी कि नौकरी, यहाँ पर आप देखिए ऑलमोस्ट साढ़े छः परसेंट तक की दमदार तेज़ी बनती हुई नजर आ रही है और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह बन रही है गोल्डमैन सैक्स का जो अपग्रेड आता हुआ दिखा है। और यहाँ पर अपग्रेड नॉर्मल अपग्रेड नहीं है, इट्स अ डबल अपग्रेड, क्योंकि यहाँ पर सेल की रेटिंग वो पहले दे रहे थे और उन्होंने अब यहाँ पर बिकवाली की राय से बदलकर इसे पूरी तरह से खरीदारी की राय में कन्वर्ट कर दिया है। और इसके पीछे ऑफकोर्स तर्क भी है, बट लक्ष्य आपको पहले बता दूं सत्तावन सौ रुपये से बढ़ाकर इन्होंने जो टारगेट्स है अब छियासी सौ रुपये के देते हुए नजर आ रहे हैं। और इसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न ये है कि जो भारतीय आईटी कंपनी है, इनफैक्ट ओवरऑल इंडस्ट्री है, उसके लिए मांग में लगातार सुधार जो है वो जारी होता हुआ दिख रहा है। साथ ही एफ आई ट्वेंटी फाइव यानी कि मौजूदा वित्त वर्ष से लेकर एफ आई ट्वेंटी एट तक जो रिक्रूटमेंट वर्टिकल है वहाँ पर भी सालाना करीबन करीबन सोलह परसेंट की ग्रोथ का ये अनुमान लगाकर चल रहे हैं और निन्यानवे एकर्स के लिए भी बीस परसेंट से ज़्यादा की आय ग्रोथ का आउटलुक भी ये देते हुए दिख रहे हैं। साथ साथ जहां पर काफ़ी सारी जो इनकी इन्वेस्टमेंट अलग अलग कंपनियों में की गई है, उसमें एक चुनिंदा इन्वेस्टमेंट है जोमेटो की, जहां पर ये कह रहे हैं कि यहां पर वो अपना जो बुलिश स्टांस है वो बरकरार रखना चाहते हैं। तो ऑफकोर्स ये सब जो कमेंट्री और ओवरऑल जिस तरह से यहाँ पर गोल्डमैन सैक्स बिलीव कर कर चल रहे हैं Info Edge के बेसिस पर, वो ऑफकोर्स जो तर्क है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव आगे चलकर साबित हो सकते हैं और इसी वजह से उनकी जो रेटिंग अपग्रेड हुई है, साथ ही टारगेट जो बढ़ाए गए हैं, इस कारण से आज यहाँ पर दमदार तेज़ी बनती हुई दिख रही है।
राइट, तो Info Edge में ज़बरदस्त स्ट्रेंथ है और आज स्टॉक ऑफ द डे बतौर अनिल जी ने भी इसे रेकमेंड किया था और सारे टारगेट्स यहाँ मीट होते हुए दिखाई दिए हैं। विश्वेश जी, Info Edge इन स्तरों पर कोई राय बन रही है अभी?
मेरे हिसाब से नेहा देखिए इमीडिएटली 8050 मतलब यहाँ से पचास रुपये एक अच्छा हर्डल माना जाएगा। उसके ऊपर में सीधा जो नेक्स्ट लेवल बनता है वो 8500 का बनता है। तो काफ़ी दिनों से आप मानिए लास्ट दो हफ्तों से एक रेंज में था जिसका अपर एंड 8050 के आसपास है। मुझे लगता है 8050 के ऊपर फ्रेश खरीदारी करनी चाहिए, अदरवाइज पुल बैक में अगर 7880 के आसपास मिले तो खरीदना चाहिए।
राइट।